हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Welcome back to the channel live life easy. तो ये स्कूल से आने के बाद का व्लॉग है और दिवाली के एक दिन बाद का है, क्योंकि अगले दिन तो मैंने छुट्टी ली थी तबीयत ख़राब की वजह से। उससे नेक्स्ट डे जब मैं स्कूल गई थी तो आने के बाद फिर आज मैंने बच्चों को भी नहीं मैं पढ़ा पाई हूँ। मैं सीधे लेट गई थी आके, नाश्ता वगैरह चाय वगैरह अपनी लेके, और ये मैंने रात को पालक जो है वो साफ़ करके कल ही रख दी थी। तो ये आज ना palak paneer बनाना है। तो palak paneer बनाने से पहले फिर मैंने सोचा पहले किचन जो है वो क्लीन कर देती हूँ, ताकि कुछ भी मतलब बनता है ना तो फिर हाथ चलता है, थोड़ा किचन साफ़ रहे। और दूसरी चीज़ होती है अगर टाइम का मार्जिन है तो फिर मैं किचन साफ़ करके तभी डिनर शुरू करती हूँ। और अगर बच्चों को पढ़ाने में या किसी और काम में हो गया लेट तो फिर मैं पहले जगह कर कर आके खाना बना लेती हूँ ताकि खाना टाइम पे रेडी हो जाए, और उसके बाद फिर मैं डिनर बनाती हूँ। तो यहाँ पर अभी टाइम था थोड़ा, साढ़े छः के करीब ही लगभग शायद समय हुआ था। तो फिर मैंने सोचा कि पहले मैं बर्तन धो देती हूँ। अब ये मैंने सारे बर्तन धो दिए, बड़ा वाला भगोना जो है वो ले लिया है। तो पहले जो पालक की पत्तियाँ हैं ना, इनको अच्छे से वॉश करना है मुझे। और मैंने पहले एक बार palak paneer की रेसिपी शेयर की थी, तो तब मैंने प्रॉपर वीडियो में से ही देख के बनाई थी, और आज मैं जो है उसको बल मतलब बिना देखे ऐसे ही इंस्टेंट बना रही हूँ फटाफट से। तो देखते हैं कैसी बनेगी, ये वाली बात है। तो थोड़ा सा ना मतलब रिजिडनेस ख़त्म हो जाती है अगर रेसिपी थोड़ी सी हैंडी सी हो जाए। तो ये वाला मेरा इस बार प्लान है। तो यहाँ पर पहले इसको जो पत्तियाँ थी, ये जितनी इसमें मिट्टी थी ना, लगभग दो तीन पानी में मुझे इसको धोना पड़ेगा। और एक बार खुले बर्तन में आप अच्छे से धो लो तो आपका जो काम है ना वो कहीं कहीं ना कहीं आसान हो जाता है और एफिशिएंटली जो है वो मिट्टी अच्छे से निकल जाती है। अगर इसी को मैं जाली में टोकरी में सीधे धोऊँ ना तो पानी भी ज़्यादा लगेगा, इससे भी ज़्यादा। और दूसरी चीज़ वो है कि शायद मिट्टी पूरी नहीं निकलती, लेकिन इस तरीके से खुले बर्तन में धोने से मिट्टी अच्छे से निकल जाती है पत्ते वाली सब्जियों की। अब वैसे जो है पानी उबाल के उसके बाद फिर इन पत्तियों को डालना होता है, लेकिन आज मैंने सीधे जो है इसमें पानी डाला और गैस थोड़ी सी तेज़ करके इसमें एक बॉयल लगा दिया। अब यहाँ पर ये जो बीन्स आलू की सब्ज़ी है ना, मैं ये सुबह बना के गई थी, तो थोड़ी एक्स्ट्रा है। दोपहर में फिर इन्होंने बजाय रोटियाँ सेकने के दाल चावल बना लिए, तो ये सब्ज़ी जो है वो बच गई, मैं दोपहर के हिसाब से बना के गई थी। तो अब मैं इस क्या करूँगी कि इसको मैंने अभी फ्रिज में से निकाला है, तो इसको अभी फिर फ़िलहाल रख ही देती हूँ, क्योंकि palak paneer के साथ कोई खाएगा नहीं। और सुबह इनको घिस के जो है सब्ज़ी के या तो सैंडविच बन जाएंगे या फिर पराठे बन जाएंगे। तो इसको मैं रख दूँगी अंदर। और अभी जितने पालक बॉईल हो रहा है इतने मैंने जो है पनीर के मतलब टुकड़े कर लिए। तो ऐसे धीरे धीरे जो है एक एक काम जो आपको लगे कि हाँ आप काउंटर पे खड़े हो और इस बीच में जो भी हो सकता है, एक क्षण सोचिए, आपको कुछ ना कुछ काम ऐसा मिल जाएगा जो इस टाइम में हो सकता है, इस टाइम स्लॉट में। तो ऐसी छोटे छोटे स्टेप्स है ना आपका कुकिंग में जो एक टाइम है ना, मतलब मेरा फिक्स रहता है कि एक घंटा, चाहे मैं कुछ भी बना रही हूँ, एक घंटे के करीब मेरा कुकिंग का टाइम स्लॉट रहता है कि एक घंटे में मुझे वो सब बना के रखना है। तो मुश्किल से पाँच सात मिनट ही इधर उधर होते हैं, कभी पाँच सात मिनट कम और कभी पाँच सात मिनट ज़्यादा। उसका फ़िक्स टाइम का रूटीन ये बनने का रीज़न यही है कि किचन काउंटर पे मैं जब भी खड़ी रहती हूँ ना, मैं एक भी मिनट के लिए खाली नहीं खड़ी होना पसंद करती। उतने में जो काम हो सकता है, थोड़ा सा सोचने पे मिल ही जाता है कुछ ना कुछ काम, तो वो हो जाता है। अब यहाँ मैंने ग्रेवी के लिए जो है प्याज और हरी मिर्च और एक अदरक का टुकड़ा, ये मैंने पीसने के लिए रख दिया। इतने मेरे हस्बैंड आ गए थे तो छोटे मोटे काम वो भी करवाते रहते हैं, तो पीसने के लिए मैंने उन्हें दे दिया। और ये पालक जो है अब हमारे बॉयल हो गए। अच्छा, इनको मैंने पकाया है लगभग पाँच से दस मिनट, तेज़ आंच पे ही पकाया था, लेकिन धीमी नहीं की थी। और अभी अच्छे से हो गए तो मैंने ना इनको गर्म पानी में से निकाल लिया। और अब इसको, ये पानी जो है आप ये रख सकते हैं, palak paneer में आप यही वाला पानी यूज़ कर लो और टेस्ट अच्छा आएगा। बाकी ये जो रखा है ना ठंडा होने के लिए, आप ऐसे का ऐसा भी छोड़ सकते हो, नहीं तो इस पे जो है थोड़ा सा ठंडा पानी आप थोरोली चला दो, तो जो आपका पालक है वो एक तो ग्रीन बना रहेगा और दूसरा ठंडा जल्दी हो जाएगा। अब इसको पीस रहे हैं ग्राइंडर में, जो मेरे हस्बैंड हैं वो इसको पीस रहे हैं। अब इसमें जो प्याज है, जो टिपिकल रेसिपी जो मैं हमेशा बनाती हूँ उसमें प्याज टमाटर ये सब चीज़ें ना सौटे करके फिर उनको ठंडा करके फिर पीसी जाती है। और आज मैं बना रही हूँ जैसी मैं नॉर्मल सब्जियाँ बनाती हूँ ऐसी, तो टेस्ट आपको बताऊँगी कि इसका भी अच्छा आया या नहीं, नहीं तो पुरानी वाली रेसिपी पर ही आप स्टिक रह सकते हो। उसका लिंक आपको आई बटन में देने की कोशिश करूँगी। तो ये मैंने यहाँ पर प्याज जो है, लहसुन और प्याज अलग से चॉप कर लिए, थोड़े से बारीक बारीक हो गए, पीसे नहीं है। और छौंकने में जीरा डाला है और उसके बाद मैंने प्याज को सौटे कर लिया। प्याज सौटे करने के बाद इसमें जो है बाकी चीज़ें जाएंगी। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा हल्का हल्का सा प्याज जो है वो कहीं कहीं पे टुकड़ा सा पता लगेगा। लेकिन इस बार ये था कि मेरे हस्बैंड ने भी यही कहा, मतलब ऐसे कर लो, मैं पीसना ही चाह रही थी, लेकिन उन्होंने कहा इस बार ऐसा करके देख लेते हैं। तो ये है कि जब प्याज भुन गई उसके बाद जो टमाटर, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट है अब वो डाल दिया। अब ये भुनेगा अच्छे से। अब जब हम इन सब्जियों को पहले से भून के फिर पीसते हैं तो यहाँ पर भूनने का टाइम थोड़ा सा हमारा कम लगता है, लेकिन उससे ज़्यादा टाइम स्टार्टिंग में भूनने में और ठंडा होके पीसने में लग जाता है। तो कहीं ना कहीं ये वाला तरीका क्विक रहा, जल्दी बन गई इससे palak paneer. और जब एक बार ये हमारी ये दोनों तीनों चीज़ें अच्छे से जो हैं भुन गई हैं ना, अब इसमें ऐड करेंगे मसाले। तो मसाले जाएंगे इसमें हल्दी, किचन किंग, धनिया, नमक और मिर्च, थोड़ी थोड़ी सी यही सब चीज़ें जाएंगी जो पाँच में डालती हूँ, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं है। अब ये सब डालने के बाद फिर इनको दोबारा से भूनना है। और अब मैं इन्हें मिलाने के बाद ना इनको ढक दूंगी थोड़ा सा, ताकि अच्छे से ये सारी चीज़ें कुक हो जाएं, बढ़िया तरीके से पक जाएं। अब त्यौहार के टाइम पे ना लगभग ये था कि पूड़ी और बाकी चीज़ें और तबीयत ख़राब की वजह से तहारी इतनी जल्दी जल्दी बन रही थी, तो कुल मिला के मतलब मैं आपको सच बताऊँ ना, मैं थोड़ी सी अपसेट हो गई क्योंकि इतने दिनों से तैयारी कर रही थी त्यौहार की, लेकिन ऐन त्यौहार वाले दिन जो है बुखार चढ़ने से कहीं ना कहीं मतलब मुझे पता नहीं क्यों फेलियर वाला फ़ील हो रहा था कि क्या ही फ़ायदा हुआ इतने दिन पहले तैयारी करने से अगर आप ऐन मौके पे बीमार हो जाओ तो। तो लेकिन ये है कि वायरल था, अब हो गया तो हो गया, क्या ही कर सकते हैं उसका। अच्छी बात यह है कि त्यौहार कोई छूटा नहीं, ऐसा तबीयत मेरी इतनी नहीं ख़राब हुई कि मैं बिल्कुल ही बिस्तर पकड़ लेती, चाहे रस्में ही निभी लेकिन त्यौहार हो गए। और सबने घर पे भी जो जितने लोग आए थे सबने decoration की तारीफ़ की, सबने सोफ़ा कवर की तारीफ़ की, तो अच्छा लगा मुझे कुल मिला के। बस थोड़ा सा ये लग रहा था कि अब त्यौहार के बाद जब आप नॉर्मल लाइफ में अपनी लौटते हैं ना, तो थोड़ा सा स्टेमिना आपको ज़्यादा चाहिए होता है, वो कहीं ना कहीं लैक कर गया मेरा, तो मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही थी। अब यहाँ पर ना मैंने जितने ये मसाला भुना उतनी देर मैंने गूँथ लिया आटा, और आटा गूँथते गूँथते अब ये मसाला अच्छे से भुन गया, बल्कि हल्का सा नीचे से ऐसा लग रहा है कि ब्लैकिशपन भी आ गया था, लेकिन मैंने चला के देखा तो सब ठीक था, मतलब ऐसा नहीं है कि जल गया या कुछ और। और उसके बाद फिर मैंने ये जो ग्रेवी बना के रखी थी पालक के पत्तों की, ये डाल दी, और यहाँ पर थोड़ा सा जार जो है वो धो के पानी डाल दिया, या फिर यहाँ पर आप धोने में जो मैंने अभी पत्तों को धो के डाला था ना पानी, वो वाला पानी ही इसमें यूज़ किया है। तो ये वाला आपका पानी जो है उसमें डालो तो अच्छा आ जाता है। अब देखो कलर बिल्कुल ग्रीन आ रहा है, भले मैंने खौलते हुए पानी में नहीं डाला, पहले पत्तों के साथ ही पानी डाल के पका दिया, लेकिन बिल्कुल ग्रीन कलर आ रहा है अच्छा सा। तो ठीक है ये तरीका भी, अगर आप नहीं भी बिल्कुल टेक्निकल वे में बनाएं और सिंपल तरीके से ऐसे भी बॉईल कर दें तो सही बन जाएगा। अब इसमें एक बॉईल आएगा ना इतने, तो मैंने आटे के लिए यहाँ पर गूँथ गाँथ के फिर वहाँ पर सूखा आटा, चौकी बेलना, ये सब चीज़ें सेट कर ली और रोटियाँ सेकनी शुरू कर दी हैं। तो इतने सब्ज़ी रेडी होगी, हम चारों की ही रोटी जो है वो सिक जाएगी, तो फिर सब साथ मतलब खा लेंगे। और अभी इतनी ठंड नहीं हुई है कि बिल्कुल तवे से उतारते उतारते ठंडी हो जाए, वो वाली भी बात नहीं है। तो मैंने जो है रोटियां सेकनी शुरू कर दी। और बात करूं अभी तबीयत की, आज के टाइम की जिसमें ये व्लॉग हो रहा है, उसमें मतलब मैं दवाई खा रही थी अब तक भी और ठीक नहीं थी मेरी तबीयत तब भी, लेकिन ये शूट करने के बाद दो तीन दिन हो गए, जो स्कूल खुलने के बाद जो बिजीनेस हुई और मतलब मैं एडिट ही नहीं कर पाई, बैठा ही नहीं गया रात को, तो ये शूट हुआ पड़ा रहा, थोड़ा थोड़ा कर रही थी, किसी दिन क्लिप्स लगा रही थी, किसी दिन इंट्रो बना रही थी, इस तरीके से। तो फाइनली तीसरे दिन जाके वॉइस ओवर हो रहा है, तब ये आपको फ़ोन पे मिल पाएगा। और एक संडे में जो थी मैं बाज़ार चली गई, अब आप आने वाले व्लॉग में देखना है, एक दो क्लिप मैंने शूट की हैं। तो घर में ना एक और शादी आ गई है, जो मेरी देवरानी है नेहा, उनकी सिस्टर की शादी है इस टाइम पे, तो वो है कि उनकी शॉपिंग वगैरह जो है वो चालू हो गई है। तो थोड़ा जेल हमारे साथ भी अच्छे से हो गई थी, पिछली बार काफ़ी दिन रह के गई थी, तो अच्छा भी लग रहा है, ऐसा लग रहा है मतलब कि हाँ घर की शादी है, ऐसा नहीं लग रहा कि बिल्कुल वो कार्ड जो आते हैं ना कि बस जाना है दावत वाले दिन, वो वाली शादी नहीं लग रही है। थोड़ा सा क्लोज़ है उससे तो अच्छा लग रहा है, लग रहा है कि घर वाली फील आ रही है। तो थोड़ा शॉपिंग पे चले गए थे इस बार संडे में, तो भी काम नहीं हो पाया और एडिटिंग भी नहीं हो पाई। अब यहाँ पर जब ये पालक की जो है वो हमारी ग्रेवी अच्छे से पक गई ना, इसमें उबाल आ गए, जब लगे कि हाँ पक गई है अच्छे से, तो पाँच सात मिनट अच्छे से पकाने के बाद उसके बाद फिर इसमें पनीर डाल दिया और दो तीन मिनट और पका दी ढक के ही। अब ये हो गई ऐसी। अब इसको चला के देखें ना, देखो बिल्कुल अच्छी सी गाढ़ी गाढ़ी सी बन गई है और इसमें पनीर आ गए हैं। तो पनीर में भी मतलब अब टेस्ट जो है वो पाँच सात मिनट में आ जाता है इसके अंदर। तो इतना ये सब्ज़ी हमारी रेडी है। और इसमें अब थोड़ी सी ना ऊपर से क्रीम जो होती है या मलाई दूध की, वो फेंट के थोड़ी सी डाल दी गार्निशिंग के लिए। और धनिया वगैरह की इसमें मेरे को तो ज़रूरत लगती नहीं, लेकिन आप चाहो तो डाल भी सकते हो थोड़ा बहुत फ्लेवर, क्योंकि ऑलरेडी इतनी ग्रीन है, लेकिन फ्लेवर धनिया का ऑब्वियसली अलग आएगा। यहाँ पर हमारी palak paneer जो है वो रेडी होगी। तो अब सब लोग खाने के लिए रेडी हैं, रोटियाँ भी सिक चुकी हैं ऑलमोस्ट। तो पाने ये पनीर जो है वो अब सबको दिया जाएगा। तो ये देखो आप सब्ज़ी का क्लोज़र लुक, बिल्कुल अच्छी सी लग रही है। तो साग जब खाना होता है ना मेरे हस्बैंड को, तो साग एक अलग चीज़, मतलब अलग ही चीज़ है साग तो, लेकिन जब खाली पालक का मन होता है तो इस तरीके से पालक जो है वो हमारे यहाँ खाया जाता है palak paneer के रूप में। तो ये आ गया जी हमारी सब्ज़ी का फाइनल लुक। और अब बच्चे देख रहे हैं टीवी फ़िलहाल, अब हम बैठेंगे तो बिग बॉस लगाएंगे और अब खाना निकालेंगे, फिर खाना खाएंगे। अब यहाँ पर मैं खाना खा के, ये मेरा कोना सेट है, यहाँ बैठ के मैं बिग बॉस देखती हूँ। तो बिग बॉस मैं ना देख तो रही हूँ इस बार ज़िद की तरह, जैसे walk शुरू की थी ना उसी तरीके से बिग बॉस भी है कि मैं देखना चाह रही हूँ और हर बार मेरा छूट जाता है। तो इस बार मैं ज़िद करके देख तो रही हूँ, लेकिन सच में बहुत टाइम किल हो रहा है। एक सवा घंटे का शायद ये आता है हर बार, मुझे लगता है बहुत ज़्यादा हो जाता है और बैठ के ना फिर उठा नहीं जाता, सारे दिन के थके हुए रहते हैं। खाना खा के मैं यहाँ बैठी की बैठी ही रह जाती हूँ। कई बार काम रात का जो है वो लेट हो जाता है इस चक्कर में, वरना मैं सोफ़े पे बैठ के कई बार खाती थी इधर उधर, तो मैं खाना खाते ही अपना किचन क्लीनिंग में लग जाती थी। अब वो लेट होने लगा धीरे धीरे, रोज़ ऐसे ही हो रहा है। तो फिर साढ़े दस बजे के करीब वो एपिसोड ख़त्म हुआ, तो मैंने फिर बर्तन धोने शुरू किए। अब रात के बर्तन जो हैं ये जो धो रही हूँ ना, ये सुबह के दूध के ग्लास वगैरह सब कुछ मतलब सुबह से लेके अब तक ही हो जाते हैं, अगर मैं बीच में शाम को एक बार बर्तन ना धोऊँ। तो अभी मैंने आज शाम को बर्तन धो दिए थे तो थोड़े से कम हैं, तो रिलीफ भी लग रहा। लेकिन हाँ, जब मैं शुरू में बिग बॉस देखा करती थी स्टार्टिंग में जब बच्चे नहीं थे, तो मैं और मेरे हस्बैंड देखते थे। तो अब तो ये है एंड्रॉयड टीवी है, तो आप अपनी सहूलियत के हिसाब से कभी भी लगा सकते हो, कभी भी देख सकते हो, थोड़ा जल्दी देख लो अगर आपके पास तब बैठने का टाइम है।
तब आता था साढ़े दस बजे बिग बॉस और ख़त्म होता था लगभग साढ़े ग्यारह के बाद पौने बारह बजे। और मैं भरी सर्दियों में पौने बारह बजे कई बार बर्तन मांजती थी, क्योंकि अगर साढ़े दस तक मैंने धो लिए तो धो लिए, लेकिन अगर फिर बिग बॉस आता था ना तो एक दो बार छूट जाता था, तो फिर मुझे लगता था कि भाड़ में गया सब कुछ, बर्तन मुझे ही मांजने, तो मैं पौने बारह बजे ही मांज लूँगी, लेकिन पहले मैं देखूँगी शो। तो ये एक ना ज़िद सी कई बार हो जाती है जब हम रूटीन लाइफ में अटके रहते हैं ना अपनी, और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम करना चाह रहे हैं, करना चाह रहे हैं, करना चाह रहे हैं, लेकिन रोज़ यही हो रहा है कि टाइम नहीं है, टाइम नहीं है, टाइम नहीं है। तो पता नहीं सबके साथ ऐसा होता है या नहीं, आप भी मुझे कमेंट करके बताना ऐसा होता है या नहीं। लेकिन कुछ दिन बाद ना मैं फिर पिस्ड ऑफ होने लगती हूँ कि यार क्या है, मतलब अपनी लाइफ में अपनी पसंद की चीज़ों को करने के लिए टाइम नहीं है। फिर मैं ज़िद पे मतलब थोड़ा सा आ जाती हूँ कि नहीं करना तो है, तो फिर अपने शेड्यूल को कहीं से भी इधर उधर करके, चाहे थोड़ा सा अपने को एफर्ट ज़्यादा डालने पड़े, थोड़ा सा अपनी काया को कष्ट ज़्यादा देना पड़े, लेकिन फिर ये होता है कि अगर सच में इम्पोर्टेंट है वो चीज़ आपके लिए करनी, आप सच में दिल से करना चाहते हो उस चीज़ को, तो फिर आप कर ही लोगे, कैसे ही करो। तो ये चीज़ ही walk में है। और जैसी तबीयत मेरी ठीक हो जाएगी पूरी तरीके से, तो अब दिवाली का भी वर्कलोड ख़त्म हो चुका, मैं फिर दोबारा शुरू कर दूँगी। तो दिवाली के टाइम पे ही छूट गई थी अभी। और दूसरी चीज़ ये भी है कि यही चीज़ इस बार बिग बॉस में हो रही है कि मैं पिछले कई सीज़न जो है वो देख ही नहीं पा रही, शायद जब से हम इस घर में आए हैं। तो इस बार मुझे था कि मतलब अगर इतना पसंद है देखना तो फिर मैं मैं देख ही नहीं पा रही हूँ, ऐसे तो मैं कभी भी नहीं देख पाऊँगी। तो इस बार मैंने पर्पजली टाइम निकालना शुरू किया है, लेकिन कहीं ना कहीं जो walk करके सेटिस्फेक्शन मिलता है ना कि हाँ कुछ अच्छा कर लिया, वो इस बार मुझे ये देख के नहीं मिल रहा। मुझे बाद में गिल्ट सी होती है कि यार नुकसान कर दिया इतने समय का, और इस चीज़ इसकी वजह से काफ़ी चीज़ें जो है डिस्टर्ब हो रही हैं। तो देखते हैं आगे कौन जीतता है, मेरी गिल्ट या मेरा मन कि मैं बिग बॉस कंटिन्यू करती हूँ या मैं छोड़ देती हूँ। और एक दूसरी चीज़ ये भी है कि पहले जब स्टार्टिंग में हम लोग बिग बॉस देखा करते थे तो काफ़ी कुछ मतलब उसमें सीखने को ऐसा लगता था मिलता है। अब ना सिवाय कलेशों के कुछ बचा ही नहीं है ऐसा लगता है। तो एक अजीब सी निगेटिविटी सी आ रही है उसको देखने से, बजाय पॉजिटिविटी आने के। तो मेन में भी हो सकता है कि उसी की फ्रीक्वेंसी कम हो जाए और फिर मेरी लाइफ ट्रैक पर आए। दूसरी चीज़ ये है, अभी सर्दी शुरू हो गई है, तो आपको पता है पिछले साल भी यही हुआ था, मुझे पंद्रह बीस दिन लग जाते हैं सर्दी के दौरान में तालमेल बैठाने में मौसम के साथ और घर की सारी चीज़ें शेड्यूल में लाने में। तो अभी वो चीज़ भी चल रही है। और हाँ, ये चिमनी क्लीन करना मैंने एक नया काम शुरू किया है। जब मैं स्लैब पे कपड़ा मारती हूँ ना, तब मैं अब इस पे मारने लगी हूँ। तो ये जो उसके ऊपर कई बार चिक्कड़ से जम जाती थी तीन चार दिन में या हफ्ते भर में, फिर वो लंबा काम हो जाता था कि साबुन से ब्रश से घिसो और ये और वो, वो चीज़ अब नहीं हो रही है। तो ये मैं आपको भी सजेस्ट करूँगी कि गैस स्टव जब साफ़ करें ना, तो अगर आपके यहाँ चिमनी है तो उस पर भी तभी के तभी कपड़ा मार दें, तो उस पर धूल वगैरह नहीं जमेगी और अच्छे से रहेगी वो साफ़ चमकी हुई। जब आपको इंटरनल क्लीन करना हो तो वो हो जाए। और एक चीज़ आप ये ज़रूर ध्यान रखें कि जिस कपड़े से आप स्लैब साफ़ कर रहे हो उसको ज़रूर साबुन से धो दो, चाहे कितनी भी देर हो रही हो, कितने भी थके हुए हो, उसको आप डेली साबुन से धो ही दो। और कपड़े धुल सको एक आध इसके साथ तो अच्छी बात है, नहीं धुले तो इसे ज़रूर धो दो। तो इसके आपको डबल बेनिफिट मिलेंगे, एक तो आपका कपड़ा देखने में ठीक लगेगा और दूसरा जब आप इससे स्लैब या गैस स्टव साफ़ करोगे ना तो वो साफ़ होगा। अगर आपका यही कपड़ा गंदा होगा ना तो वो बजाय साफ़ करने के आप मेहनत भी कर रहे हो, लेकिन वो उल्टा उसे और गंदा और चिक्कट कर देगा। तो ये कुछ छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आपकी रात की किचन की सफाई में अगर आप इंक्लूड करते हो ना, एक तो चींटी कॉकरोच वगैरह कभी कुछ नहीं होंगे, किचन में स्मेल नहीं आएगी। ये सब चीज़ें बहुत छोटी हैं लेकिन काम की हैं। अब सारा किचन जो है वो साफ़ हो गया, नीचे फ्लोर पे पोछा लग गया। तो मैंने अब रात का जो मेरा आखिरी काम है वो अपने लिए थोड़ा सा दूध गर्म कर रही हूँ। और ये स्प्राउट मैं शूट करना भूल गई, ये मैंने बना के रखे थे, तो ये मैंने ना एक डब्बा भर के बना लिए और इसको ढक के मैंने रखा हुआ फ्रिज में। इसमें से आधे मैं सुबह बॉईल करूँगी और टिफ़िन में ले जाऊँगी, फिर बाकी के आधे का नंबर आ जाएगा। तो ये तरीका मुझे ठीक लगा, थोड़े से आप एक बार में ज़्यादा से बना लो और उसको फिर थोड़े-थोड़े करके बॉईल करके खाते रहो। अब ये रात को दूध जो है वो अगर आप अभी तक नहीं लेते, मैं ज़रूर सजेस्ट करूँगी महिलाओं के लिए दूध ये इतना सा ही लें चाहे, लेकिन ये बहुत ज़रूरी है। इसके बिना भी आपको जो रिज़ल्ट आएंगे वो भी आपको प्रत्यक्ष दिखेंगे और इसको पीने पे भी आपको जो दिखेगा वो बिल्कुल प्रत्यक्ष दिखेगा। तो दूध ज़रूर पिया कीजिए। अब ये हुक की बात करें ना, ये सर्दियों की डेकोरेशन भाई साहब चिपकी हुई कुछ नहीं छूटती, देखो एक झालर छूट के गिर गई है। और दिवाली की डेकोरेशन जस की तस हुई पड़ी है, ये मुझे हटाने का मौका नहीं मिला। दिवाली गए हुए आज दूसरी रात है, तो ये सब अब मैं छोड़ के सो रही हूँ। इसको मैं उठाऊंगी सुबह, क्योंकि ये जो ऊंची वाली है ये मेरे हस्बैंड उतारेंगे। तो अब यहाँ पर ना ये फिर मैंने अगले दिन सुबह की थोड़ी सी शूट की थी क्लिप, जो स्प्राउट्स मैंने आपको दिखाए थे। स्टीमर मैंने लिया हुआ है मीशो से और इसमें रख के मैं बड़े भगोने में जो है इसको बॉईल कर देती हूँ। तो पाँच सात मिनट आप इसमें अच्छे से खौला दें पानी, तो ये अच्छे से हो जाते हैं। मतलब वैसे तो आप कच्चे भी खा सकते हो, लेकिन अभी इसमें डाल के दिखाऊँ ना तो ये थोड़े से चूएबल हो जाते हैं। स्वाद मतलब कच्चे से थोड़ा ज़्यादा ठीक लगता है, जैसे कच्चे थोड़े से टेस्ट में अलग से लगते हैं, मुझे इसका स्वाद ज़्यादा पसंद है। तो इसमें आप अपनी प्याज, टमाटर, नींबू है ना, नमक, ये सब चीज़ें मिला के जैसे आपको पसंद है, स्प्राउट चाट या सिंपल, मैं तो नमक ही डाल के ले जाती हूँ, ये भी अच्छे लगते हैं। तो ये आप मतलब कर सकते हो स्प्राउट्स खाने का जुगाड़। और जो वायरल फीवर के बाद थोड़ी वीकनेस सी आ गई है ना, अब उसकी पूर्ति करने के लिए मुझे कुछ दिन विशेष ध्यान देना पड़ेगा अपनी डाइट पे, ताकि मैं वापसी आ पाऊँ। अब सुबह के टाइम पे ना मैं मतलब बच्चों के जाने के बाद उनका टिफ़िन वगैरह मैंने दे दिया था और अपना टिफ़िन भी रेडी कर दिया है। बाकी अभी सफाई करने से पहले मैं ये माला वगैरह जो है उतार रही हूँ। अगर मौका लगा तो ये सब जमा करके मैं ऊपर रख जाऊँगी, नहीं तो ये सब जो है फ़िलहाल उतर जाएंगी और टुकड़ों में काम होगा। और ये प्रेशर मैं लेती नहीं हूँ कि मेरे पीछे अगर कोई मेहमान आ गया तो क्या ही सोचेगा, क्या ही सोचेगा, वो देखेगा कि भाई सुबह जो है नहीं हो पाया होगा, वहाँ से रखना क्या जुगाड़, तो इसलिए उतार के यहाँ रख गई हैं। तो अब ये सब जो है उतार के रख दूँगी, अगर ऊपर वाले कमरे में चली गई that's good, नहीं तो देखी जाएगी। तो अब ये ना जितनी देर लगाने में लगती है।
एग्जैक्ट उतनी ही देर हटाने में भी लगती है, क्योंकि निकाल के लाना जितना टाइम कंज्यूमिंग है, इन्हें वापस जगह पर उसी तरीके से पैक कर करा के रखना भी उतना ही है। तो अब ये सारी जो है फ़िलहाल मैं उतारने में लग रही हूँ और नहाने के लिए फिर मैं पानी लगाऊँगी अपना और मतलब ये है कि देखते हैं कितना हो पाता है स्कूल टाइम के बीच में। ये टारगेट लेके चल रहे हैं, जितना हो जाएगा उतना अच्छा। तो अब यहाँ पे जितनी भी माला थी ना, अब इन सबको मैं सॉर्ट करके रखूँगी। तो बच्चे अभी नहीं हैं तो बच्चे तो जा चुके हैं, जितना भी हो जाएगा ये सब ऊपर जो है जैसे जैसे पन्नी में से निकाली हैं वैसे वैसे ही करके आपको रखनी होगी, तो आपकी जो डेकोरेशन का सामान है वो लंबे समय तक चल जाएगा। अब ये सारी माला वगैरह जो है अंदर की सब निकल गई, अब बच गया हमारा गेट। तो गेट पे भी टेप वगैरह से ये लगाई हुई थी, दो तीन जगह लगा के टेप। और अब ना गली में जितने भी घर थे तो सबके मतलब एक अगले दिन ही सारी डेकोरेशन उतर गई थी, बस दो तीन ही घर ऐसे बचे थे। और स्टार्टिंग में हमारा ही गेट ऐसा लग रहा था कि सजा धजा सा दुल्हन सा। फिर ये उतार के मैं रख गई थी, जैसा सोचा था वही हुआ कि ऊपर ले जाने का मुझे टाइम नहीं मिला। तो ये सारा दिन अंदर रहा ना, तो स्कूल से आके इन्होंने पहले तो इसे सबको छांटी दोनों बेटियों ने मेरी, उसके बाद सब मिक्स भी कर दी। तो मैंने आके अभी जो है सबसे पहले ही नहीं हटाया, मैंने कहा ये खेलने में कुछ तोड़ ताड़ देंगी, क्योंकि इनको लग रहे थे खिलौने, घंटियाँ बज रही हैं एंड ऑल that. अब ये सारा डेकोरेशन का सामान ना एक बार में मिल जाए सारा, जब नेक्स्ट ईयर निकाला जाए, तो इस वजह से मेरी कोशिश यही रहती है कि सब एक जगह एक ही तरीके से रखा जाए और जिन डिब्बों में से निकाला है, जिन पिन्नियों में से निकाला है, उन्हीं में रखा जाए। तो ये सब मैंने ऊपर वाले जो बेड है उसके बॉक्सेस में रखा हुआ है। सबसे पहले मैं ये मोती वाली ही झालर ले गई और अभी ना मैं इनको ले जा ले जा के सीधे जो आधे बेड पर तो मतलब मेरे हस्बैंड ये है कि रात को सोएँगे ही, तो बाकी के आधे पे मैं सीधी सीधी जो है रखती जा रही हूँ एक बार। तो सारा सामान एक बार ऊपर पहुँच जाएगा, फिर ऊपर वाले कमरे में जाके जो है फिर रखूँगी। तो यहाँ पर नीचे की जो अब ये दोनों ना लगातार हेल्प कर रही हैं, खैर चक्कर वगैरह मुझे कम लगाने पड़ रहे ऊपर की तरफ। तो अब यहाँ पर नीचे का सारा सामान हट गया, गेट का हट गया, लॉन की सारी हट गई हैं, बस ये लास्ट जो है वो सीढ़ियों पर की रह गई हैं जो शीशे पर लगाई हुई थी। और अंदर मैंने दीवार पे या बेडरूम वगैरह पे कुछ खास किया ही नहीं था, तो वहाँ से कुछ हटाना भी नहीं है, बस यही हिस्सा थोड़ा डेकोरेट किया था तो यही सब हटाना है। और हाँ, एक जो बाहर वाली बैल्कनी है, ये जो वाइट वाली वाइन्स वाली ये जो फूल है ना, ये मैंने इस बार बाहर लगाए थे यहाँ पर ये शीशे की रेलिंग पर, तो ये मुझे हटाने हैं। और झालर जो है वो मेरे हस्बैंड हटा देंगे, या तो कल हटा देंगे या फिर जैसे भी उनको ठीक लगेगा, ये काम उनका ही है। तो ये मेरा काम जितना है ना वो मैं समेटती जा रही हूँ। और सुबह जितना उन्होंने करा दिया था वो है इस बार, लेकिन दिवाली पे मेरे हस्बैंड ने बहुत ज़्यादा हेल्प कराई। तो मैं कह भी रही थी कि मतलब इस बार ना सब उल्टा हो गया कि आपने भी हेल्प इतनी ज़्यादा कराई है, वरना जितना काम ये कर रहे थे लगभग उसका मतलब नाइन्टी परसेंट मैं ये सारा काम खुद ही करती हूँ, टेन परसेंट थे जो ये करवाते थे। लेकिन इस बार इन्होंने बराबर पूरा टाइम मेरे साथ काम भी करवाया और फिर भी जो फीवर वगैरह चढ़ गया ना, तो कहीं ना कहीं खुशी जो थी मेरी वो आधी अधूरी सी रह गई। मज़ा तब आता है जब आप काम भी खूब कर लो और फिर उसके बाद आपका स्टेमिना वहीं का वहीं रहता है ना, जब आती है एक विन विन वाली फीलिंग। और लेकिन अगर इतना सारा काम करने के बाद और उसके बाद फिर आपका हाथ पैर दर्द हो रहे हैं या कुछ और है या फैल गए उसके बाद कि हाँ जी तबीयत ख़राब हो गई, कहीं ना कहीं मतलब मुझे मूड सा मेरा वैसा हो जाता है कि नहीं फिर क्या फ़ायदा। क्योंकि जो आप लोग कहते हो ना जितना शरीर से हो उतना ही करना चाहिए, मैं भी उसी के पक्षधर हूँ। जितना ईज़िली हो जाए मैं उतना ही करती हूँ। अब ये कितना हो पाता है वो एक अलग बात है, लेकिन जब ऐसा कुछ हो गया ना कि मैं काम कर रही थी, कर रही थी, कर रही थी और मुझे लग रहा था कि मैं अपने अकॉर्डिंग कर रही हूँ, लेकिन सडनली फ़ीवर हो गया तो फिर लगा कि नहीं शायद मैंने ओवर कर लिया या कुछ और, तो वो वाली चीज़ हो जाती है, तो कहीं ना कहीं मतलब मज़ा अधूरा रह गया। चलो कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम देखेंगे, कुछ और तरीके से प्लान करेंगे दिवाली को। फ़िलहाल एक ये बड़ी, बहुत बड़ी सी है ये पन्नी, इसमें मैं रख देती हूँ। और कुछ एक जो इससे पहले मैं भर रही थी ना, मैं क्या करती हूँ कि हर एक रंग के तीन तीन चार चार जो माला हैं वो बाहर रख लेती हूँ एक अलग बैग में, सेफ में ही, ताकि जैसे कभी बीच में जन्माष्टमी पे या किसी चीज़ पे decoration की ज़रूरत पड़ती है ना, अंदर दिवाली जितनी नहीं करनी लेकिन करनी है, तो वो हैंडी सी रहती है, ये वाला पलंग नहीं खोलना पड़ता मुझे। तो ये है कि क्विक सी कहीं से भी कोई पूजा है या कुछ और फंक्शन छोटा मोटा है सजाना है तो वो आराम से हो जाता है। तो आधी से तो मैं कहूँगी कम ही है, हर एक रंग की तीन तीन चार चार माला अलग रख ली और बाकी की मैंने पलंग में डालने के लिए अलग कर दी। उर्ली जो थी वो अच्छे से पन्नी में पैक करके तब उसी के डिब्बे में डाली है, ये उर्ली का ही डिब्बा था। और जो कैंडल का सेट था वो है, और ये दीपक थे, फ़िलहाल मुझे इसका डिब्बा ना दिखा नहीं, मैं रख के भूल गई तो मैंने इसमें रख दिया, लेकिन बाद में ये मिल गया था तो फिर मैं इसमें बाद में ट्रांसफ़र करूँगी। और ये सब जो हैं जितनी भी चीज़ें पैक होती जा रही हैं, डिब्बे में आती जा रही हैं, इनको मैं यहाँ पर दीवार के किनारे एक किनारे साइड में रखती जा रही हूँ। और अब ये वाला ना मैंने जो ड्राई फ्रूट्स का डिब्बा था उसको खोल के देखा तो उसमें दीपक का ओरिजिनल डिब्बा मिल गया। तो ये जो पानी वाले दीपक होते हैं ना वो वाले हैं, उनमें मैंने अब इसको इसके ओरिजिनल डिब्बे में ही करके रख दिया। और ये जो कैंडल आई थी डिज़ाइनर वाली चूड़ी वाली जो इस बार मंगाई थी मीशो से, इनको रख दिया। और ये जो ड्राई फ्रूट के डिब्बे हैं इस बार मैंने इनको तो रख दिया है, लेकिन जो इनकी ट्रे है ना उसमें शीशा लगा हुआ अच्छा सा, तो वो मुझे इस बार मेरा रखने का मन नहीं किया, तो मैंने उसको जो है अभी बाहर सेंटर टेबल पे ही नीचे रख लिया है। और डिब्बे मैंने वापस रख दिए इसमें ऐसे कैसे पैक करके। और जब ये पलंग में चला भी जाएगा ना तो जो उसका ट्रे का डिब्बा है वो मैंने अलग रख लिया है, तो अगर मुझे लगेगा कि उसको वहाँ से हटाना है तो मैं उसको करके मतलब रख दूँगी। फ़िलहाल ये चले जाएंगे पलंग में। अब मेरा काम जो है वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया। अभी मेरे हस्बैंड जब शाम को आ जाएंगे तो बेड दोबारा खुलेगा तब इसमें रखेंगे, इसलिए चादर बस ऐसे ही झाड़ दी है। फ़िलहाल ये व्लॉग यहीं पर ख़त्म होता है। अगर अच्छा लगा हो, किसी भी वजह से कुछ भी पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, stay beautiful always.